सब कुछ होने के बावजूद भी आप डरते क्यों सर?
नहीं, मैं डरता नहीं हूँ। मैं डरता नहीं, देखो मैं काम मैं का
तो मैंने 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 आपको बोला है कि Pahari Express News कभी भी बिन बिन निडर से काम करता है और जो सच है वो सामने ले आता है पब्लिक के सामने। ये नहीं है कि जो आप नाम ले लेंगे तो क्या आपको कोई जेल में डाल देगा क्या?
नहीं नहीं, मैं नाम मैं डरता नहीं हूँ, मैं काम करके चढ़ाए हैं। वो अभी बोलते हैं कि हम इलेक्शंस नहीं होने देंगे। वो पहले कहाँ सोए हुए थे? अभी आपने देखा होगा न्यूज़, हम जान दे देंगे, हम इलेक्शन नहीं होने देंगे, हम बाइकाट करेंगे। ऐसे ऐसे नमूने जो हैं वो तब कहाँ थे जब ऐसा हो रहा था? तो अभी उनको मिलेगी।
कावला सिंह से जाएंगे तो काम हो जाएगा, ये आपको विश्वास है जनता को?
नहीं नहीं, वो मैंने देखा उन लोगों के साथ वहाँ पे बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं, जल्दी से जल्दी इसका समाधान निकलेगा।
मैं जो हम आपको लगता है लेकिन जनता को नहीं लगता है। मैं इसके लिए कह दूं को जनता को तो नहीं लगता है। इवन हमने भी कहीं काम दिखाया, कहीं उनके साथ बातचीत करना है, लेकिन विश्वास लोग बिल्कुल नहीं करते हैं उस लीडर पे ऊपर। क्या कहानी, क्या बात है। मैं तो मैं तो खुद हम चैनल तो विश्वास करता नहीं हूँ, चैनल तो कोई विश्वास करते नहीं उन पर, क्योंकि वो उन्होंने स्वयं झूठ के कुछ बोलना नहीं। जब ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे नंबर, जब काम की बारी आएगी, जब अंत समय में गए, अंत समय में हमारे साथ भी बहुत बड़ा झूठ
देखिए देखिए Bhuri Singh जी, अभी अगर इतने लोग उनके साथ हैं वहाँ पे, मैंने देखा विलेज डिफेंस गार्ड को लेके जब उन्होंने इतना बड़ा सांबा में प्रोग्राम किया, जम्मू में किया, डॉक्टर जितेंद्र सिंह से
तो किया होगा, लेकिन प्रोग्राम का खर्चा कहाँ से है ये तो नहीं आपने कभी डीपली किए होंगे।
नहीं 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 नहीं।
सामाजिक कार्यकर्ता आप डिस्ट्रिक्ट के हैं और काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं होली होली आप ऐसे काम को लेकर।
देखिए, मैं दो बातों पे अभी आपके साथ हूँ। एक जीजीएम के ऊपर बात करूँगा मैं, और दूसरा करूँगा जो पीएमजीएसवाई के रोड के बारे
थोड़ी सी तो अब ये सवाल करेंगे कि डरते क्यों हैं। देशभक्ति भी इन्होंने किया है, देशभक्ति के भी पंद्रह अठारह साल राइफल लेके भी चले हुए हैं, लेकिन फिर भी रिश्तेदारी में और पता नहीं ना जाने किस किस चक्कर में फंस जाते हैं। और अंतिम सवाल रहेगा, क्या इस चक्कर में आप जो हाइड कर रहे हो तो क्या आपके आने वाले समय में सरपंच, पंच, डीडीसी,
में। देखिए, पाँच साल का इनका मेंटेनेंस होता है, ये पाँच साल <clears throat> ऊपर ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन के कई बंदों को खिलाते पिलाते रहते हैं और जो ग्राउंड में काम ही नहीं करते, ब्लैक टॉप इनको डालना पड़ता है।
मैंने डरने का सवाल जवाब दिया था, लेकिन डोल मोड़ डेवलप तरीके से दे दिया था कि Pahari Express News की जब भी टीम आती है, मेरे को कहा करण जी ने, samajik sevak ने कहा कि मैं बीमार हूँ, लेकिन जब हमें जहाँ आए तो कोई चेहरा मुझे बीमार वाला नहीं लगा, वो पतली गली से खिसकना चाहते थे। तो सर इसलिए क्यों आप लोगों को ऐसा डर लगता है कि Pahari Express News को क्यों ऐसा, क्या ऐसा फोबिया हो गया कि जब कैमरा में आने की बारी आती तो सारे लोग भाग जाते हैं, क्या कारण?
नहीं, ऐसा नहीं है। देखो, मैं पहाड़ी न्यूज़ की बड़ी तारीफ़ करता हूँ। आप बिंदास होके काम करते हैं। हर बार आपका चैनल दे, मैं देखता रहता हूँ न्यूज़, चाहे पहाड़ों की हो, चाहे सिटी की हो, चाहे माइनिंग की हो, चाहे स्कूलों की हो, चाहे बिल्डिंग्स की रिलेटेड हो, आप बे बिंदास होके काम करते हैं बिना डरे, क्योंकि ये आप भी, आपका चैनल अच्छा काम कर रहा है, तो मेरी बेस्ट विशेस, और सभी लोग आपको देखते हैं, तो उसके लिए thank you. ऐसी न्यूज़ आप।
नमस्कार, राम राम, मैं हूं B S Rajput और आप देख रहे हैं Pahari Express News. मेरे साथ इस वक्त सामाजिक कार्यकर्ता खड़े हैं श्री Karan Singh जी। आपको इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है, काफ़ी एक्टिव रहते हैं सोशल वर्कर के अंदर के, पर कभी-कभी बेचारे अंडरग्राउंड भी हो जाते हैं। क्या कारण है उसके भी कारण हमारे सात सवाल हैं, उन सात सवालों को कारण पूछेंगे कि आप इसके ऊपर क्या कार्रवाई किया और क्या काम, क्या काम किए हैं आपने। चलिए हम बातचीत करते हैं इनसे। अ, करण जी, आपका सबसे पहले तो पहाड़ी एक्सप्रेस का हार्दिक अभिनंदन है।
Thank you, आपने टाइम निकाला और मैं आपके दर्शक को सबको नमस्कार बोलता हूँ जो पहाड़ी न्यूज़ देखते हैं।
सबसे पहला सवाल मैं करना चाहूँगा कि जो यहाँ पे government high secondary school Arnas थे, इनका सुना था हमने कि सेंटर चेंज हो गया था, तो फिर वो अभी तक की क्या स्टेटस है?
देखिए, जो जहाँ के जो स्टूडेंट हैं उनके पेरेंट्स जो मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि जो ट्वेल्थ क्लास का सेंटर यहाँ से चेंज हो गया है। तो मैंने बोर्ड सेक्रेटरी जो रियासी में है उनसे पूछा, उन्होंने कहा अभी पॉसिबल नहीं है। तो मैंने फिर जेके बोस के जो चेयरमैन साहब हैं उनसे बात की, उनसे बात करके फिर जॉइंट सेक्रेटरी हैं जो उनसे बात की, तो फिर उनका सेंटर उन्होंने कहा कि थोड़ी सी फ़ीस एक्स्ट्रा लगेगी क्योंकि थोड़े बच्चे कम पढ़ रहे थे। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, तो आपको फ़ीस मिल जाएगी। और उन्होंने कहा ठीक है, सेंटर वापस आ जाएगा यहाँ पे, और सेंटर यहाँ पे आ गया वापस।
उस नहीं नहीं, इसके ऊपर उससे पहले सेंटर वापस आ गया, तो उससे पहले कार्रवाई किस तरह से की, सरपंच की क्या उसके ऊपर रिएक्शन रहे?
देखिए, सरपंचिस ने और जो बाकी पेरेंट्स हैं उन्होंने,
पीडी, डीडीसी, बीडीसी, सरपंच का क्या एक्शन रहे कि जब चले गए तो जो कैसे चला गया, इसमें कौन इन्वॉल्व था, इस सेंटर को यहाँ से शिफ्ट करने के लिए कौन था, एक्चुअली डिफॉल्टर कौन था?
देखिए, जो स्टाफ मुझे कह रहा था कि यहाँ पे किसी को पूछा नहीं गया कि अगर बच्चे कम थे यहाँ से तो बताना चाहिए था कि एक्स्ट्रा फीस देना पड़ती है। एक सेंटर को बनने के लिए सेवेंटी फाइव बच्चे चाहिए, तो यहाँ पे फिफ्टी एट बच्चे हो रहे थे, तो बाकी जो बच्चे थे उनकी फ़ीस जमा करानी थी रियासी में बोर्ड में। तो मुझे उनको पेरेंट्स ने कहा कि हमें किसी ने इन्फॉर्म नहीं किया, बच्चों ने कहा कि हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी किसी ने। तो जब मुझे सरपंचिस और बाकी उनके पेरेंट्स ने बताया कि ऐसी ऐसी बात है, हमने लीडरों से भी बात की है, उन्होंने बोला कि अभी कुछ नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं हो सकता। बट मैंने कहा मैं कोशिश करता हूँ एक बार, क्योंकि मैं, मैंने अपने लेवल पे जेके बोस के चेयरमैन से बात की, उन, उन्होंने नंबर मुझे जॉइंट सेक्रेटरी का सेंड किया कि आप इनसे पूछिए और ये हो जाएगा। तो फिर उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे करो आप तो ये हो जाएगा। तो ये सेंटर अभी वापस Arnas में आ गया है। ट्वेल्थ क्लास की जो स्पेशली Bhuri Singh जी, प्रॉब्लम क्या है कि जैसे हंदर के बच्चे हैं, जैसे गाड़ी के बच्चे हैं, गब्बर के बच्चे हैं, पनासा के बच्चे हैं, इतने दूर से रियासी में जाएंगे तो ये एक उनके लिए एक दूसरे स्थान पे जाना और एक पेपर के टाइम पे इतना ट्रैवलिंग करना। तो मैंने कोशिश की, मैंने एफर्ट उनको सर को यही बताया, चेयरमैन साहब को जेके बोस के, उन्होंने कहा ठीक है करण जी, आपका सेंटर दोबारा Arnas में ही बनेगा।
नहीं, जो यहाँ बड़े बड़े लीडर यहाँ पे है, तो उन लीडरों के लीडरों ने क्या इनिशिएटिव लिया, तो उनके लीडर्स की आपकी क्या सपोर्ट रही है?
देखिए, ये जो 2014 से जो इलेक्शन कंडक्ट की है, मैं किसी का नाम तो नहीं लूँगा, ये उनका काम बनता था जो यहाँ पे डीडीसी हैं। अभी सरपंच साहब ने तो कुछ और ही बताया मुझे कि हमने फ़ोन किया था जम्मू में किसी कोई लीडर है कोई, मैंने कहा मुझे नहीं पता, बट नहीं मैं मैं नहीं मैं नहीं मैं नाम नहीं करूँगा क्योंकि वो सरपंच साहब ने
ना कौन लीडर था? आप नाम एक्सपोज करें ना। अच्छा मैं चलो ठीक है, मैं रोकूंगा कैमरामैन जी। देखो जी, आप देशभक्त आदमी हो, देशभक्त आदमी भी हो, सब कुछ हो होने के बावजूद भी आप डरते क्यों सर?
नहीं, मैं डरता नहीं हूँ। मैं डरता नहीं, देखो मैं काम मैं का
तो मैंने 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 आपको बोला है कि Pahari Express News कभी भी बिन बिन निडर से काम करता है और जो सच है वो सामने ले आता है पब्लिक के सामने। ये नहीं है कि जो आप नाम ले लेंगे तो क्या आपको कोई जेल में डाल देगा क्या?
नहीं नहीं मैं नाम मैं डरता नहीं हूँ, मैं काम कर देखिए Bhuri Singh जी, मैं जब भी कोई आपकी मीडिया आप
ये सच सच जो क्योंकि लोग लोग बैक बैक डोर से बैक डोर से लोगों को बेवकूफ़ बना करके वोट ले लेते हैं और जब हकीकत में काम की बारी आती है तो सोशल वर्कर या कोई और करके लेके चले जाता है, तो उसके लिए आप क्यों ऐसा करते हो? आप?
देखो हमने मैं मेरा काम है कि जब भी मैं कोई मीडिया पे न्यूज़ देखता हूँ उसको फॉलो अप करता हूँ, उसको देखता हूँ। जैसे पिछले दिनों कोटली में एक होद के बीच में नहीं नहीं मैं मैं वो सरपंच वो वो आप सरपंच जी से पूछिए कि उन्होंने किसको फ़ोन किया था जम्मू में।
ये सरपंच साहब ने कहाँ अप्रोच किया सर? वो छोड़िए आप, छोड़िए आप करो। सरपंच जी ने कहाँ अप्रोच किया?
उन्होंने कहा, सरपंच जी को मैंने पूछा कि क्या हुआ, उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता किया होगा किसी को।
ये जम्मू किसको फोन, जम्मू को
जब आप सरपंच जी से पूछेंगे वो खुद ही बताएंगे।
नहीं, यहाँ पे लीडर का एक्सपोज क्यों नहीं करते आप?
नहीं नहीं मैं नाम नहीं लूँगा किसी का क्योंकि वो शायद उनको नहीं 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 डरपोक नहीं, मैंने जो मैंने मेरा काम था यहाँ पे सेंटर लाना, उन उन बच्चों के पेरेंट्स को विश्वास दिलाना कि सेंटर Arnas में बने।
ये भी करण जी में हमारे बहुत डरपोक हैं, डरपोक। हम्म। नहीं, सेंटर ले आए, ठीक है, मान लिया। अब हकीकत उन लोगों ने तो लोग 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 गलत वोट वोट कास्टिंग करेंगे।
आप आप
अगर आप सच नहीं बुलाओगे, बताओगे तो आप लोग,
देखो देखो मेरा काम है सोशल वर्क करना, मैं सामाजिक कार्यकर्ता हूँ, मेरा गरीब लोगों की मदद करना। मुझे दिखा कि उन बच्चों की तकलीफ है
नहीं, लीडर लोग गरीब लोगों को बेवकूफ बनाते हैं ना, वो कौन एक्सपोज करेगा?
तो ये जनता बताएगी उनको। ये जनता जो मैंने कहा दो दो हज़ार चौदह के बाद जो इलेक्शन जो उन्होंने कंडक्ट की थी, ये उनका फ़र्ज़ बनता है, जो चाहे डीडीसी हो चाहे एमएलए इलेक्शन कंडक्ट की, उनका फ़र्ज़ बनता था कि लोगों के साथ खड़ा होना। जब मुझे सरपंच ने संसार जी ने कहा कि ऐसा ऐसा हो गया है, और वहाँ के उनके पेरेंट्स ने बताया मुझे, पनासा के बच्चों ने बताया ऐसे ऐसे करके, सलाल के बच्चों ने बताया कि ऐसा ऐसा हो सकता है, हमें पता ही नहीं है। मैंने कहा कोई बात नहीं। जब रियासी बोर्ड में पता किया तो उन्होंने कहा कि अभी सेंटर चेंज नहीं हो सकता, आप जेके बोस के चेयरमैन से बात कीजिए। तो मैंने किया और सेंटर अभी Arnas में है। तो मैं इससे खुश हूँ, मैं इससे खुश हूँ कि किसने क्या फ़ोन किया मुझे नहीं पता, बट मुझे इतना है कि मैंने कोशिश की तो मेरी टीम कोशिश करती है। जैसे मैंने कहा कि सलाल कोटली में एक होद है पानी, उसके बंदर बीच में नहा रहे थे। मैंने एक्शन को बोल के अपने जीवन जल शक्ति डिपार्टमेंट के जो एक्शन है उनसे मैंने बात की, तो उन्होंने कहा ठीक है करण जी, होद बने, होद रिपेयर हो गया।
चलिए चलिए चलिए, दूसरा दूसरा सवाल रहेगा कि जहाँ रेलवे स्टेशन कौड़ी को लेकर के देखिएगा कि कहाँ किस जगह में बना, उसके ऊपर भी क्या कार्रवाई की?
देखो मैं अभी Bhuri Singh जी, मैं आ, जो रेलवे के जो सीईओ हैं संदीप गुप्ता जी, आपने देखा होगा मैंने मीडिया पे चढ़ाया भी था, मैं उनसे मिलने गया था, तो उन्होंने कहा है कि आ, मैंने उनसे ये कहा कि आप तीन मिनट के लिए वहाँ पे तीन से पाँच मिनट के लिए हॉल्ट कौड़ी में रखिए। बट मैं उनको कहना चाहता हूँ कि जो लोग अभी इलेक्शन आ रही है, जिन लोगों ने ठेक वहाँ पे ठेके के काम किया है, रोडों के डंगे शंगे चढ़ाए हैं, वो अभी बोलते हैं कि हम इलेक्शंस नहीं होने देंगे। वो पहले कहाँ सोए हुए थे? अभी आपने देखा होगा न्यूज़, हम जान दे देंगे, हम इलेक्शन नहीं होने देंगे, हम बाइकाट करेंगे। ऐसे से नमूने जो हैं वो तब कहाँ थे जब ऐसा हो रहा था। तो अभी अभी उन्होंने कहा है कि जब अश्विनी वैष्णव दोबारा यहाँ पे आएंगे, मैं फिर भी उनके साथ एक बार बात करूँगा। और मैंने ये कहा है कि आप जब भी यहाँ पे रोड़ी में आए, लोगों से प्रॉब्लम समझे, क्योंकि एक से एक डेढ़ लाख की कनेक्टिविटी है जो इस एरिए को कट अप करेगी, नहीं तो फिर उनको वहाँ पे बक्कल जाना पड़ेगा, फिर रियासी जाना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे कोड़ी में है, एक तो लोगों ने ज़मीनें दी हैं, तो उनके साथ इतना अन्याय मत कीजिए। तो मैं उनके साथ स्पेशली मिल के आया हूँ जो रेलवे के सीईओ हैं।
जनता का चौथा सवाल रहेगा जनाब आपके साथ, ये ये पुल है जो तड्डू, ये बोले तड्डू टू मजोला वाला पुल के, इसकी क्या स्टेटस है?
देखिए, अभी इसका टेंडरिंग होने वाला है। पिछले दिनों मैं अपने चीफ हैं जो तनोज जी, उनसे मिलने गया था पीडब्ल्यूडी के, उनके साथ मेरी बात हुई थी। उन्होंने कहा बहुत जल्दी हम ये चीज़ करने वाले हैं। ये काफ़ी देर पहले का हमारी लॉन्ग पेंडिंग डिमांड थी, एक तड्डू टू मजोला वाला और खुलडी टू थनपाल वाला, ये भी बहुत जल्दी इसके ऊपर काम चल रहा है।
मैं हमने ऑफ कैमरा में भी आपके बातचीत किया कि वहाँ पे जो माइनिंग हो रहा है थनपाल के अंदर, वहाँ से ट्रक कहीं कहीं सैकड़ों के हिसाब से ट्रक जा रहे हैं। वो पुल इतना पावरफुल नहीं है, वो इतनी बड़ी गाड़ियों के लिए। अभी डबल हिसाब से क्या बातचीत?
नहीं, ए डब्ल्यू साहब ने बोला कि मैं तुरंत बंद करता हूँ अगर ऐसा है तो, मेरे नॉलेज में नहीं था उन्होंने कहा, बट अभी मैं उनको तुरंत, उन्होंने आश्वासन दिया है कि जल्दी से जल्दी बंद हो जाएगा जो जहाँ पे इलीगल माइनिंग हो रही है।
चलिए, पांचवा सवाल रहेगा करण जी, बीडी जी को लेकर के आप क्या कहेंगे? बीडी जी वाले को, बीडीजी वाले रो रहे हैं, किसी को पे नहीं है, किसी को सैलरी नहीं है, किसी कुछ नहीं है।
देखिए, जो बीडीजी को नहीं, अभी अभी उनको कुछ कुछ लोगों को मिली है सैलरी, अभी उनके विषय पे हाँ, कुछ रो रहे हैं।
कुछ तो रो रहे हैं बेचारे।
मैंने एडीजीपी साहब से मिला हूँ और मैं ये मेंशन करना चाहूँगा कि पिछले दिनों हमारे जहाँ के लीडर्स जो कावला सिंह है वो भी इनके लिए गए हुए थे। मैंने देखा उन्होंने भी काफ़ी काम कर रहे हैं बीडीजी के लिए, तो हो सकता है होपफुली वो उनको जल्दी से जल्दी ये मिलेगा, सैलरी उनको मिलेगी।
कावला सिंह से जाएंगे तो काम हो जाएगा, ये आपको विश्वास है जनता को?
नहीं नहीं, वो मैंने देखा उन लोगों के साथ वहाँ पे दो तीन दफ़ा उनके जम्मू में भी सेक्रेटरीट में गए थे इस विषय पे, तो मैंने देखा कि विलेज विलेज डिफेंस गार्ड के लिए वो कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं, जल्दी से जल्दी इसका समाधान निकलेगा।
मैं जो हम, आपको लगता है लेकिन जनता को नहीं लगता है। मैं इसके लिए कह दूं को जनता को तो नहीं लगता है। इवन हमने भी कहीं काम दिखाया, कहीं उनके साथ बातचीत करना है, लेकिन विश्वास लोग बिल्कुल नहीं करते हैं उस लीडर पे ऊपर। क्या कहानी, क्या बात है। मैं तो मैं तो खुद मैं चैनल तो विश्वास करता नहीं हूँ, चैनल तो कोई विश्वास करते नहीं उन पर, क्योंकि वो उन्होंने स्वयं झूठ के कुछ बोलना नहीं। जब ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे नंबर, जब काम की बारी आएगी, जब अंत समय में गए, अंत समय में हमारे साथ भी बहुत बड़ा झूठ बोला उन्होंने।
देखिए Bhuri Singh, मैं उसके
जब हम मीडिया के जब देखा जब जब मीडिया के साथ वो झूठ बोलेंगे, जनता को, नॉर्मली भोली वाली जनता को किस तरह से बेवकूफ़ बनाते होंगे? आप इसके ऊपर कुछ पक्ष रखेंगे कि नहीं रखेंगे?
देखिए,
अगर सच्चे आप हिंदुस्तानी हो तो।
देखिए, मैं मैं टिप्पणी तो नहीं करूंगा उनके पर्सनल बारे में, मगर एक चीज़ में मुझे लगता है जब मैंने सोशल मीडिया पे उनको नहीं, नहीं, देखिए देखिए Bhuri Singh जी, अभी अगर इतने लोग उनके साथ हैं वहाँ पे, मैंने देखा विलेज डिफेंस गार्ड को लेके जब उन्होंने इतना बड़ा सांबा में प्रोग्राम किया, जम्मू में किया, डॉक्टर जितेंद्र सिंह से उन्होंने मिले मिलाया उनको, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं लोग उन नहीं नहीं
पर्सनल नहीं है, जनता की टिप्पणी है। प्रोग्राम के लिए तो देखो देखो देखो। करण जी, प्रोग्राम तो किया होगा, लेकिन प्रोग्राम का खर्चा कहाँ से है ये तो नहीं आपने कभी डीपली किए होंगे।
नहीं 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 मैं ये इन पर भी, मगर लोग उनके साथ हैं, मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग हैं वो उनके साथ।
चलिए चलिए चलिए, शुक्रिया शुक्रिया। छठा सवाल रहेगा जनाब, जेजेएम को लेकर के सबसे बड़ा इसके लिए सरकार भी मान चुकी है कि जेजेएम के अंदर स्कैम हो रहा है। चलिए, इधर तो हम लोगों ने, आप लोगों ने जो सोशल वर्कर आए या दूसरे कोई लोग आए तो इसको दिखाया, तो इसको तो आप लोगों ने थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट कर दिया है Arnas का, जेजेएम स्कीम का। बाकी एरिया में क्या नॉलेज है आपके पास है, बीइंग एक सोशल वर्कर और सामाजिक कार्यकर्ता आप डिस्ट्रिक्ट के हैं और काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं होली होली आप ऐसे काम को लेकर।
देखिए, मैं दो बातों पे अभी आपके साथ हूँ। एक जेजेएम के ऊपर बात करूँगा मैं और दूसरा करूँगा जो पीएमजीएसवाई के रोड के बारे में। पहले लेता हूँ जेजेएम के बारे में। जेजेएम में मैं सभी नहीं बोलता कि सभी ठेकेदारों ने गलत काम किया है, मगर कुछ चंद ठेकेदारों ने गलत काम किया है, वो सामने आपने भी देखा होगा। और बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ पे गलत काम हुआ है। डिस्ट्रिक्ट रियासी की बात कर रहा हूँ मैं ओवरऑल। तो उसके ऊपर मैं स्ट्रिक्ट एक्शन लेने वाला हूँ। मैं अभी सेक्रेटरीट में गया भी था, उनके खिलाफ एक बड़ी अच्छी कमेटी गठित हो रही है और इनके ऊपर जल्दी से जल्दी एक्शन होगा ठेकेदारों के ऊपर खासकर। और बीच में डिपार्टमेंट के कुछ बंदे हैं जो शायद उनको सपोर्ट कर रहे होंगे, तो वो वो छानबीन में निकल जाएगा, वो आपको बहुत जल्द दिखेगा। और मैं जो बोलता हूँ वो आपको पता है, मैं वो करता भी हूँ। तो दूसरा रहा पीएमजीएसवाई रोड के, जैसे मैं अभी पिछले दिनों आपने देखा भी होगा मुझे कि मैं सेक्रेटरी से मिला हूँ इनके इस विषय पे, जैसे कि अरनास टू हंदर रोड का, इसकी ब्लैक टॉप काफ़ी दो तीन साल से उखड़ी हुई है। और दूसरा नंबर जो पनासा, गुंडी पनासा से लेके जो आगे तक जाता है, रड रड नाला से लेके गुंडी पनासा तक, उसके ऊपर ब्लैक टॉपिंग बिल्कुल नहीं है, वो भी उखड़ गई है, वो भी मैंने बात की है। और साथ में जो नरलू से लेके जो जिज बगली तक रोड जाता है उसकी बैड कंडीशन है। ये बहुत जल्दी सेक्रेटरी सर ने विश्वासन विश्वास दिलाया मुझे।
नहीं, प, प, पनासा, रेड नाला टू पनासा नहीं लगा हुआ, उसका नाम नहीं लोगे क्या? उसकी हालत देखा, वहाँ पे बड़े बड़े लीडर वहाँ जाके सेमिनार कर रहे हैं, बड़े बड़े कर रहे हैं।
नहीं नहीं वो बहुत नहीं नहीं वहाँ
चलिए आप,
नहीं नहीं अभी मैं सेक्रेटरी सर से इसी आपने देखा होगा मुझे सोशल मीडिया पे, मैं उनके साथ ये विश्वास दिला के उन्होंने कहा कि नेक्स्ट मंथ आपकी ये तीनों रोडों पे और भी बाकी रोड है जैसे सावला कोट वाली है, उनके ऊपर विश्वास दिलाया कि जल्दी से जल्दी इसके ऊपर ब्लैक टॉपिंग होगी और जो आर बाल लगने हैं वो भी लगेंगे और जल्दी से जल्दी उनको कम जो लोगों को परेशानी आती है वो ठीक हो जाएगा।
चलिए, अंतिम सवाल रहेगा, सातवां और अंतिम सवाल रहेगा करण जी से कि करण जी अच्छा काम करते हैं, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है, टैलेंट भी हैं, पढ़े लिखे भी हैं, ग्रेजुएशन भी है, इनके पास कोई कमी नॉलेज की नहीं है। लेकिन अगर कमी है थोड़ी सी तो अब ये सवाल करेंगे कि डरते क्यों हैं। देशभक्ति भी इन्होंने किया है, देशभक्ति की भी पंद्रह अठारह साल राइफल लेके भी चले हुए हैं, लेकिन फिर भी रिश्तेदारी में और पता नहीं ना जाने किस किस चक्कर में फंस जाते हैं। और अंतिम सवाल रहेगा, क्या इस चक्कर में आप जो हाइड कर रहे हो तो क्या आपके आने वाले समय में सरपंच, पंच, डीडीसी के चक्कर में तो नहीं हो सकता?
देखिए सर, आपने बोला सबसे पहले कि डरने की बात है, मैं डरता नहीं हूँ। अगर मैंने इन्फेंट्री में, आपको पता है इन्फेंट्री में नौकरी करके आया नहीं नहीं नहीं, मेरी बात मेरी बात मेरी बात सुनिए आप, मेरी, सर आप मेरी बात सुनिए, आप मेरी, मैं मैं बता, अगर मैं डरता, आप जानते हो इन्फेंट्री में नौकरी करना बहुत कठिन होता है।
नहीं, डरते तो है, मैं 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 क्लियर सर एक मिनट मैं रोकूंगा। आप डरते तो है कि मैंने आज सर
मैंने इस जगह पे नौकरी की है, मैंने देखा उन इलाकों में कि इतनी परेशानी होती है आर्मी वालों को, और मैंने जब बाहर इतनी स्टेटों में घूमा तो मैंने सोचा कि मैं अपने इलाके में भी काम करूं। मैं ज़रूरी नहीं कि मैं किसी लीडर का सहारा, मतलब कोई किसी को बोलूं, मगर अपने लेवल पे भी मैं काम करता हूं, मैं डरता नहीं हूं। आप देखते होंगे कई जगहों पे भी एक्शन हुए हैं, कई जगह पे मैंने काम करवाए हैं, चाहे स्कूलों के अपग्रेडेशन के लिए हो, चाहे रोडों के लिए हो, चाहे हॉस्पिटल के लिए हो, चाहे मुंसिफ कोर्ट के लिए हो, चाहे पुलों का हो, मैंने हर जगह काम करता हूँ। जहाँ पे तारीफ जो काम अच्छा करते हैं, जैसे टीचर, आर्ट टीचर, जहाँ जो भी टीचर आज की डेट में सबसे अच्छा काम कर रहे हैं, मैं उनकी प्रशंसा करता हूँ। जो उनका ऐप चल रहा है, जैसे कि वो काम करते हैं, मैं चाहता हूँ कि बाकी डिपार्टमेंट भी, भी होना चाहिए। और टीचर्स के लिए स्पेशली बोलूँगा कि उनको छुट्टियाँ ज़्यादा देनी चाहिए, क्योंकि वो डे नाइट डे नाइट काम कर रहे हैं, क्योंकि ऐप के ज़रिए उनको ये प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं चाहता हूँ कि बाकी डिपार्टमेंट को भी ये होना चाहिए। तो जहाँ पे अच्छा है मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जहाँ पे कहीं स्टाफ, जैसे मैंने जेजीएम में जेजीएम में कई ठेकेदारों ने बहुत अच्छा काम किया है, कई ठेकेदारों ने फ्रॉड किया है। अब जे मैं पीएमजीएस रोड के बारे में क्यों बोलता हूँ, क्योंकि आप देखिए कि पाँच साल का इनका मेंटेनेंस होता है, ये पाँच साल <clears throat> ऊपर ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन के कई बंदों को खिलाते पिलाते रहते हैं और जो ग्राउंड में काम ही नहीं करते, ब्लैक टॉप इनको डालना पड़ता है, पैचेस निकले वो डालना पड़ता है।
नहीं, चलो चलो ठीक है, सामाजिक करता आपसे मेरा सवाल था कि क्या आप इतना इनिशिएटिव किस किस बेस के लिए ले रहे हो, किस कारण ले रहे हो?
देखो मुझे, देखो मैं आपके बात में समझ गया हूँ, मैं, मुझे सेवा करना, मुझे सोशल वर्क, गरीब लोगों की मदद करना अच्छा लगता है, क्योंकि मैंने कहा ना मैं बाहर घूमा हूँ, मैंने देखा लोगों की तकलीफ़ों को, तो मैं सोचता हूँ कि मैं अपने इलाके में भी डबल डेवलपमेंट कराऊँ, चाहे किसी बड़े लीडर के पास जाना पड़े मैं जाऊँगा इस विषय पे लेके, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, मैं जाऊँगा उनके पास लोगों के मुद्दे।
ये तो काम ये तो काम तो लीडर का लीडरों का काम है ये तो।
देखो लीडर, अगर मैंने कहा ना 2014 के बाद जिन्होंने भी इलेक्शन कंडक्ट किए हैं, वो पता नहीं उनको क्या है, वो क्यों नहीं ऐसा कर रहे हैं, लोगों की क्यों नहीं कर रहे हैं, और लोग मुझे लगता है ये चीज़ इस बार जो शायद समझेंगे उनको। और बाकी रही मेरी आपकी बात, मुझे
कहाँ समझेंगे लो, लोग तो लोग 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 तो दो किलो पाँच किलो आटा कंबल के चक्कर में वोट गया। क्या बात कर रहे हो?
नहीं नहीं नहीं, लोग लोग काफ़ी अभी चालाक हो गए हैं, उनको समझ आ गई है कि ये लोग सिर्फ बेवकूफ़ बनाते हैं। जो उनको लगेगा कि जो उनके इलाके के लिए या उनके आ, उनके काम के लिए जो आगे बढ़कर आता है तो उनके लिए वो लोग वोट करेंगे। और साथ में जो मेरी बात है, मैं अभी आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरी अभी दोनों में सिलेक्शन हुई है। आपको पता है जे के पी एस I में सब इंस्पेक्टर में भी सिलेक्शन हुई थी और मेरी फाइनेंस अकाउंटेंट में भी मेरी सिलेक्शन हुई है। तो मैं अभी घर वालों
चलो उसको मुबारक हो, लेकिन आप फिर नहीं जा रहे हो।
<laughs> नहीं नहीं, मैंने घर वालों पे छोड़ा कि अगर वो कहते हैं कि आप जो जॉब करो तो मैं जॉब करूंगा, अगर वो कहते हैं कि आप सोशल वर्क ऐसे ही करते रहो तो मैं कंटिन्यू करूंगा। बाकी मेरा इलेक्शन उलेक्शन लड़ने का कोई अभी ऐसा कोई विचार नहीं है। बाकी समाज सेवा करने का मुझे बड़ा शौक़ है, मुझे काम करने का बड़ा शौक़ है।
पतली गली से खिसक गए, पूरे सवालों के सही तरीके से एक्सपोज नहीं किया है। मैंने डरने का सवाल जवाब दिया था, लेकिन डोल मोड़ डेवलप तरीके से दे दिया था कि Pahari Express News की जब भी टीम आती है, मेरे को कहा करण जी ने, samajik sevak ने कहा कि मैं बीमार हूँ, लेकिन जब हमें जहाँ आए तो कोई चेहरा मुझे बीमार वाला नहीं लगा, वो पतली गली से खिसकना चाहते थे। तो सर इसलिए क्यों आप लोगों को ऐसा डर लगता है कि Pahari Express News को क्यों ऐसा, क्या ऐसा फोबिया हो गया कि जब कैमरा में आने की बारी आती तो सारे लोग भाग जाते हैं, क्या कारण?
नहीं, ऐसा नहीं है। देखो, मैं पहाड़ी न्यूज़ की बड़ी तारीफ़ करता हूँ। आप बिंदास होके काम करते हैं, हर बार आपका चैनल दे, मैं देखता रहता हूँ न्यूज़, चाहे पहाड़ों की हो, चाहे सिटी की हो, चाहे माइनिंग की हो, चाहे स्कूलों की हो, चाहे बिल्डिंग्स की रिलेटेड हो, आप बे बिंदास होके काम करते हैं बिना डरे, क्योंकि ये आप चीज़ों से जब सच आना होगा सच के, हाँ पर्सनल किसी से कोई शरारत नहीं है, मगर डेवलपमेंट की काम बात होगी तो मैं सबसे पहले मैं खड़ा होऊंगा, करणदेव सिंह खड़ा होगा। तो बाकी आपका चैनल अच्छा काम कर रहा है, तो मेरी बेस्ट विशेस, और सभी लोग आपको देखते हैं तो उसके लिए thank you. ऐसी न्यूज़ आप दे-, दिखाते रहिए।
चलिए चलिए, शुक्रिया शुक्रिया। करण जी ने आखिर सामाजिक वर्ग बता ही दिया सच के नहीं मैं डरता हूँ, लेकिन हकीकत में वो थोड़े बहुत हिजिटेट होते हैं। अभी इनके पास थोड़ी सी हिजिटेशन क्यों, किस कारण से है, वो तो आप अपने कमेंट में दे सकते हो कि क्या कारण है हेजिटेशन के लिए। चलिए मैं इससे ज़्यादा और नहीं कहूँगा। अंत में फिर मैं यही कहता हूँ, अपने तमाम दर्शकों को कहता हूँ, वीडियो को लाइक करना, share करना ना भूलिए please. जो कमेंट आप देते हैं उस कमेंट के ऊपर अगर मुझे से कोई गलती होती है तो हम उसको सुधारते हैं और हमारे सारा चैनल मिलकर उनको सुधारता है और आगे हम आप लोगों की गाइडलाइन के मुताबिक चलते हैं। आप लोगों ने इसके ऊपर पूरा प्रतिक्रिया देना है। सभी में जो हमारे डिस्ट्रिक्ट रियासी के जितने भी जनता है, मैं उनसे अपील करना चाहूँगा कि करण जी जो सामाजिक समाज सेविक जी हैं, क्या ये सही डरते हैं कि नहीं डरते हैं, या सही काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। जहाँ चलिए ये मानता हूँ इस चीज़ को, इनके पास जो, जो टैलेंसी है इसमें कोई कमी नहीं है, कोई इसमें जूत जूत ऐसा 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 लीडर अगर सोशल वर्कर से उठकर अगर ऐसा लीडर कोई अगर बीजेपी खड़ा कर देती तो शायद आने वाले लोगों के लिए भला होता। लेकिन वहाँ वही जाट भाई सोलह दूने आठ, वही सोलह दूने आठ वाले फिर आ गए यहाँ पे। अब आप लोगों ने तय करना है कि उनको सोलह दूने आठ को करना है कि या ऐसे ऐसे टैलेंटेड यूथ को आपने आगे लाना है। चलिए इससे ज़्यादा मैं और नहीं कहूँगा। कैमरामैन के साथ मुझे दें इजाज़त। जय हिंद, नमस्कार।